Hi everyone, welcome to the another new video. दोस्तों, last Q and A session में हमने डिस्कस किया था Options Selling के बारे में और हमने डिटेल में देखा था Options Selling को अगर आपको करना है तो कौन से स्टेप्स फॉलो करने हैं। सो, अगर वो वीडियो नहीं देखा कि लाइव क्यू एंड ए वाला वेडनेसडे को जो हमने किया था उसका लिंक मैं आई बटन में दे रहा हूँ, वो पहले चेक करिए। और इसका एक छोटा सा यहाँ पे क्लिप भी मैं ऐड कर रहा हूँ जहाँ पे हमने देखा था कि कौन से स्ट्राइक प्राइस हमने क्यों सिलेक्ट किए। आ, कल वेडनेसडे को हमने ये एनालिसिस किया था, थर्सडे को एक्सपायरी होता है, तो अगर ये आ, जो एनालिसिस हमने किया था और अगर पर्टिकुलर स्ट्राइक प्राइस जो दिखा है अगर वो शॉर्ट किए होते सेलिंग में तो क्या रिजल्ट आया होता वो भी हम देखेंगे। बट उससे पहले स्ट्राइक प्राइस क्यों सिलेक्ट किए थे सेलिंग के लिए वो मैंने मेंशन किया था बहुत डिटेल में, तो उसका क्लिपिंग्स मैं यहाँ पे ऐड कर रहा हूँ, पहले आप वो देख लीजिए।
यहाँ पे दिख रहा है कि ट्रेंड is very good, यहाँ पे यहाँ पे बॉटम है, यहाँ पे एक बॉटम फॉर्म किया, तो पंद्रह हज़ार आठ सौ के पास है और नीचे पंद्रह हज़ार पाँच सौ और छह सौ के पास हमें दिख रहा है बॉटम। तो हम इसके पुट ऑप्शंस में देखेंगे, ओ आई चेक करते हैं अभी हम, तो उससे भी काफ़ी कुछ पता लगेगा हमें। तो यहाँ पे पंद्रह हज़ार आठ सौ में मैं यहाँ पे देख रहा हूँ फिफ्टीन थाउजेंड एट हंड्रेड मैंने निकाला था टेक्निकली। सो यहाँ पे भी देखिए आप मैक्सिमम ओ आई यहीं पे हुआ और आज के ट्रेडिंग सेशन में थर्टी टू लैक्स का ओ आई बिल्टअप हुआ है पुट में। सो यहाँ पे काफ़ी राइटर्स बैठे हैं, ठीक है। अगर कल बैंक कल निफ्टी पंद्रह हज़ार आठ सौ के नीचे ट्रेड कर रहा है तो बड़ा फॉल हो सकता है, because ये जो राइटर है वो अपना पोजीशन स्क्वायर ऑफ करेंगे और यहाँ पे लिक्विडेशन देखने को मिलेगा। सो, हम क्या कर सकते हैं, पंद्रह हज़ार आठ सौ या उसके नीचे के जो पुट ऑप्शन है उसको हम सेल कर सकते हैं। अभी चल रहा है करीबन सोलह हज़ार की रेंज में, तो आप पंद्रह हज़ार आठ सौ, पंद्रह हज़ार आठ सौ पचास, पंद्रह हज़ार सात सौ पचास ये ऑप्शंस पे आप बेट ले सकते हो। सेम ये डायरेक्शनल हो गया। और let's say आपका व्यू है कि मार्केट कल सोलह दो सौ के ऊपर नहीं जाएगा और पंद्रह आठ सौ के नीचे नहीं जाएगा।
सो I hope आपने वो वीडियो का क्लिपिंग से आपको आइडिया होगा कि हमने क्यों पर्टिकुलर स्ट्राइक प्राइस सिलेक्ट किए और अगर वो तरीके से हमने वही सेलिंग किया होता वही पर्टिकुलर स्ट्राइक प्राइस पे पंद्रह हज़ार आठ सौ या फिर पंद्रह हज़ार नौ सौ को कैसे हम मॉडिफाई कर सकते थे वो मैं अभी आपको सिखाऊंगा और दिखाऊंगा अभी स्क्रीन के ऊपर। और सोलह हज़ार दो सौ को हम कैसे मेंटेन कर पाते थ्रू आउट the day, क्योंकि मार्केट साइडवेज में रहा है, तो वो डिटेल में हम जानते हैं क्या मार्जिन लगा, आप कितना मार्जिन में, कम से कम मार्जिन में कैसे आप इसको एग्जीक्यूट कर पाते और R O I return on investment क्या हो सकता था वो अब हम देखेंगे। मैं आपसे स्क्रीन शेयर करूंगा और आपसे पूरे डिटेल में बात करूंगा। So let's jump to the screen.
So hi everyone, welcome to the screen. और यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है निफ्टी इंडेक्स का ये पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम का चार्ट देखने को मिल रहा है। एंड एग्जैक्टली हमने जो अभी आपने क्लिपिंग्स में भी देखा होगा ऑलरेडी कि हमने जो स्ट्राइक प्राइस सिलेक्ट किए थे पंद्रह हज़ार आठ सौ का हम पुट ऑप्शन सेल कर सकते हैं यहाँ पे, because view is quite positive कि अगर ये ब्रेकआउट करता है तो। अगर मेरा व्यू है सोलह हज़ार दो सौ क्रॉस नहीं करेगा तो इसका कॉल ऑप्शन भी मैं सेल करूँगा। तो वो दोनों देखेंगे हम, because यहाँ पे यहाँ ये नया बॉटम फॉर्म हो गया because of this gap up opening, ये नया बॉटम फॉर्मेशन देखने को मिल रहा है which is around fifteen thousand nine hundred. So ये एक मॉडिफिकेशन आप कर सकते हो। हमने प्रायर जो देखा था मार्केट प्री मार्केट एनालिसिस हमने देखा था कि पंद्रह हज़ार आठ सौ, पर जैसे ही गैप अप ओपन मिला हमें इसके पुट के अंदर काफ़ी हमें डीके देखने को ऑलरेडी मिल चुका होगा। सो हम पंद्रह हज़ार नौ सौ के साइड शिफ्ट कर सकते थे। तो वही मैं आपको यहाँ पे दिखाऊंगा कि पंद्रह हज़ार नौ सौ का पुट ऑप्शन मॉर्निंग में पहले ही पाँच मिनट के अंदर अगर हम देखते, so let me show you here, option का चार्ट देखते हैं एंड पुट ऑप्शन देखते हैं पंद्रह हज़ार नौ सौ का। सो fifteen thousand nine hundred का put option first five minute में आपको देखने को मिल रहा है, करीबन नौ रुपये में बिकने को यहाँ पे मिल रहा है, ठीक है। सो वो हम बेच सकते थे। और जैसे कि हमने देखा कि हमारा ये ऑप्शन हमने बेचा, ये ये जो स्विंग है, और सोलह हज़ार दो सौ हमारा व्यू था, because यहाँ पे हमने टेक्निकली और ओ आई के थ्रू हमको मालूम था कि ये मेजोरिटी चांसेस है कि क्रॉस नहीं करेगा। तो सोलह हज़ार दो सौ का जो पुट कॉल ऑप्शन है वो कितने में बिका होगा मॉर्निंग में, वो भी एक बार देख लेते हैं। फर्स्ट फाइव मिनट में हम अगर देखते हैं सो वो करीबन गया होगा around twenty two point four zero, ठीक है, ये पहले मॉर्निंग में यहाँ पे गया होगा। सो, उसी का अगर हमें देखते हैं कि हमने अगर बेचा होता, यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है, मैंने ऑलरेडी बना के रखा है। तो यहाँ पे देखिए पंद्रह हज़ार नौ सौ का करीबन दस रुपये में हमने बेचा बेचा था, और सोलह हज़ार दो सौ करीबन बाईस रुपये में, उन्नीस से बाईस बीस रुपये में हमें बेचने को मिला होगा। तो हमने ये एक लॉट से सेलिंग किया दोनों और क्रिएट किया स्ट्रैंगल, शॉर्ट स्ट्रैंगल जिसको बोलते हैं। और आप इसका मार्जिन बेनिफिट लेने के लिए क्या करेंगे, सोलह हज़ार आठ सौ का जो सोलह हज़ार दो सौ का हमने कॉल बेचा था उससे काफ़ी आउट ऑफ the money सोलह आठ सौ का कॉल ऑप्शन बाय करेंगे, मॉर्निंग में बहुत ही कम रेट में मिल रहा था। और सोल पंद्रह हज़ार दो सौ का पुट ऑप्शन को नीचे वाले आउट ऑफ the money का बाय करेंगे तो हमें मार्जिन बेनिफिट मिलेगा। तो करीबन देखिए आप यहाँ पे देखने को मिल रहा है ऑलमोस्ट सिक्सटी सिक्स थाउजेंड में एस्टिमेटेड मार्जिन जो दिख रहा है उसमें आपका काम हो जाएगा। सो, ये कल हमने डिस्कस भी किया था, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा देख लीजिए। करीबन साठ साठ सत्तर हज़ार के अंदर हम एक लॉट से निफ्टी के अंदर शॉर्ट सेलिंग कर सकते हैं। और यहाँ पे हमने दो स्ट्राइक प्राइस सेल किए हुए, वो भी सिक्सटी सिक्स थाउजेंड में। सो, अभी देख लेते हैं एक बार के हमने देखा कि यहाँ पे ऑलमोस्ट ज़ीरो होते हुए देखने को मिले। सो, दस वाला भी आप देख पा रहे हो, पंद्रह हज़ार नौ सौ का ज़ीरो होते हुए देखने को मिला और सोलह दो सौ का जो कॉल था वो भी ज़ीरो होते हुए देखने को मिला। तो यहाँ पे हमें फुल प्रॉफिट मिला। हमने जो हेज के लिए जो पोजीशन क्रिएट की थी वहाँ पे हमें छोटा सा लॉस हुआ। सो करीबन हमें यहाँ पे देखिए पंद्रह सौ पैंतीस रुपये का एक लॉट पे प्रॉफिट हो रहा है। सो अगर हम आर ओ आई कैलकुलेट करते हैं तो यहाँ पे हम देखते हैं कि सिक्सटी सिक्स थाउजेंड का हमें मार्जिन लगा और हमें प्रॉफिट हुआ फिफ्टीन हंड्रेड थर्टी फाइव का। सो uh, अभी हम देखते हैं कि इसका आर ओ आई कितना हो रहा है। So which is around two point thirty two. अगर हम एस्टिमेट एक्सपेंस भी ऐड करते हैं तो which is around two percent के पास हमें एक आर ओ आई जनरेट होते हुए देखने को मिला within a one day of your deployed capital. So that is the way you can simply identify and uh, particular strike price and do shorts in index option. Okay, so आशा रखता हूँ वीडियो में से कुछ अच्छा सीखने को मिला होगा। वो वीडियो पूरा देखिए, मैंने बहुत अच्छे से मेंशन किया है। एंड वीडियो को ये वीडियो को अगर आपको पसंद आए लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.